नमस्ते दोस्तों मैं आपका होस्ट और दोस्त महिश आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे आज के वीडियो में हम जानकारी हासिल करेंगे मेरे कलेक्शन के पांच पैसे के सिक्कों के बारे में तो आएए देखते हैं हमारा आज का वीडियो तो अब तक अब याई ने आठ तरह के पांच पैसे के सिक्कों को जारी किया है जिन मेंसे साथ तरह के सिक्के मेरे पास मौजूद है हमारा पहला सिक्का स्टैंडर्ड सर्कुलेशन कॉइन है जो निस सतावन से लेकर उनिस सो तरह सिट यानि 1957 से लेकर 1963 तक इश्यू किया जाता रहा य इस सिख्के का वेट चार ग्राम था, डामेटर 22 mm और थिकनेस 1.6 mm कि थी, हमारा दूसरा सिख्का भी स्टैंडर्ड सर्कुलेशन कोईन था, ये सिख्का उनिस्सो सरसट यानि 1967 से लेकर 1971 तक इशु किया जाता रहा, ये सिख्का अलमुनियम का बना हुआ था, इसका वेट 1.5 ग्राम का था, पेमिटर 22 mm कि थी, थिकनेस 2.2 mm कि थी, हाटवा सिख्का जो मेरे पास अभी नहीं है, वो ऐसा ही दिखा करता था, और वो सिख्का 1972 से लेकर 1984 तक इशु किया जाता रहा, उस सिख्के और इस सिख्के में यही अंतर था, कि इस सिख्के पर देवनागरी लिपी से रुपे का बीसवा भाग लिखा हुआ था, सिख्के के पिछले भाग में अशोक स्तंब बना हुआ था, भारत और इंडिया लिखा हुआ था, पांच पैसा का तीसरा सिख्का, Food and Agriculture Organization क जो मेरे पास सिख्का है, वो काफी हद तक घेस चुका है, इसलिए कुछ दिखाई नहीं दे, इसलिए मैंने इसकी एक तस्वीर इस वीडियो पर दे रखी है, यह सिख्का 1976 यानि 1976 में इस्यू किया गया अलुमिनियम का बना हुआ था, इसका वेट 1.5 गाम्स था, डामेट 1997 में इस्यू किया गया था, अलुमिनियम का बना हुआ यह सिख्का वेट में 1.5 ग्राम्स का था, डामेटर 22 mm और तिकनेस 2.2 mm कि थी, अगला सिख्का भी Food and Agriculture Organization को समरपित था, यह सिख्का Food and Shelter for All के नाम से जाना गया, यह सिख्का 1978 में इस्यू किया गया था, यह अलुमिन में कि थी, अगला सिख्का, 1989 यानि 1979 में इस्यू किया गया, International Year of the Child को समरपित था, यह सिख्का अलुमिनियम का बना हुआ था, वेट में 1.5 ग्राम्स और डामेटर 22.32 mm कि थी, तिकनेस 2.2 mm कि थी, पाच पैसे के सिख्कों कि स्रिंकला में, आखरी सिख्का 1984 से लेकर 1994 यानि ये Standard Circulation Coin Aluminum का बना हुआ था, यह सिख्का वेट में 1 ग्राम का था, और डामेटर 22 mm और तिकनेस 1.5 mm कि थी, आशा करता हूँ, आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपका समय देने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुब हो,